Hello everyone, welcome to AlignBooks. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे AlignBooks के ट्रेनिंग के level2 के पार्ट टू के बारे में। level2 के पार्ट वन में हमने जाना था कि आप कोई भी मास्टर कैसे क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि कस्टमर मास्टर, वेंडर मास्टर या फिर आइटम मास्टर। साथ ही हमने उसमें यह भी जाना था कि आप कैसे ट्रांजैक्शन कर सकते हैं AlignBooks सॉफ्टवेयर के अंदर। अगर आप सभी ने level2 का पार्ट वन नहीं देखा है तो पहले प्लीज़ वो भी देखिएगा, सो दैट आप level2 के पार्ट टू को एंजॉय कर सकें। तो जो आज के पार्ट में हम कवर करने वाले हैं, हम फाइनेंस और ओपनिंग के बारे में कवर करने वाले हैं कि अगर आपको सॉफ्टवेयर के अंदर फाइनेंस से रिलेटेड कुछ भी एंट्री करनी है तो आप सॉफ्टवेयर में कैसे करेंगे, और अगर आपको सॉफ्टवेयर में किसी की ओपनिंग डालनी है तो आप ओपनिंग कैसे डालेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फाइनेंस से। तो फाइनेंस में कुछ भी चेंजेस करने के लिए आप सिंपली Finance Module में जाएंगे, जिसके अंदर सबसे पहला ऑप्शन आता है चार्ट ऑफ अकाउंट का। तो चार्ट ऑफ अकाउंट में जाके आप अपने अकॉर्डिंगली अपने मास्टर्स क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं बैंक अकाउंट की, तो हमारा जो बैंक अकाउंट होता है हमको उसकी अकाउंटिंग एंट्री पास करनी होती है, जैसे बैंकिंग रिसीट की एंट्री होती है, बैंकिंग पेमेंट की एंट्रीज होती हैं, या फिर मेरे एक्सपेंसेस की एंट्री होती हैं। तो मैं अपना बैंक का लेजर कैसे क्रिएट करूंगा, तो उसके लिए जस्ट आपको यहाँ पे चार्ट ऑफ अकाउंट में आना है and then create new ledger. जैसे ही आप क्रिएट न्यू लेजर पे क्लिक करेंगे आपके पास क्रिएशन की विंडो आ जाएगी। तो मैं यहाँ पे अपना आईसीआईसीआई अपना अकाउंट का नेम डाल देता हूँ। देन यहाँ पे अंडर ग्रुप में मैं जो लूँगा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट लूँगा। उसके बाद जो टाइप लेना है आपको, यहाँ पे टाइप में बैंक लेना है। अगर आपका कोई जनरल अकाउंट होता ही है, जैसे कि अगर मैं बात करूँ मेरा कोई एक्सपेंस का लेजर है या फिर मेरा किसी अनदर चीज़ का लेजर है, तो मैं यहाँ पे जनरल लेता। बट जो आईसीआईसीआई है मेरा बैंक का लेजर है, तो जब भी मैं पेमेंट की एंट्री करने जाऊंगा या फिर कोई भी एक्सपेंस की एंट्री पास करने जाऊंगा तो मेरे को बैंक के पोस्टिंग में ही आईसीआईसीआई का लेजर दिखाएगा। तो मैंने यहाँ पे सिंपली इसको बैंक ले लिया और यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर मेंशन करूंगा। यहाँ पे RTGS IFSC code mention करेंगे। यहाँ पे क्लासिफिकेशन के अंदर आप क्लासिफिकेशन मेंशन कर सकते हैं। देन यहाँ पे अगर इस लोन अकाउंट, अगर ये आपका लोन अकाउंट है, टीडीएस एप्लीकेबल है, वो सब चीज़ें मेंशन करेंगे, PAN number and then just save. तो यहाँ से सिंपली मैंने अपना एक बैंक अकाउंट क्रिएट कर लिया चार्ट ऑफ अकाउंट से। आप अपने अकॉर्डिंगली और भी लेजर्स क्रिएट कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली। देन हम फाइनेंस में जाते हैं रिसीट पेमेंट Voucher के अंदर अगेन। तो आपको जितनी भी रिसीट की, पेमेंट की, एक्सपेंस की जो भी आपको एंट्री करनी है वो आप यहाँ से करेंगे, जिसके अंदर सबसे पहला ऑप्शन आता है रिसीट मोड का। तो रिसीट मोड के अंदर आप देखेंगे common voucher, expense voucher, income voucher, अलग अलग मोड्स दिख रहे हैं आपको। तो कॉमन Voucher का बेसिकली मतलब क्या है कि अगर आप इसी सिंगल पेज विंडो के अंदर मल्टीपल ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं, जैसे कि मैंने इसी पेज पे रिसीट की भी एंट्री कर दी, पेमेंट की भी एंट्री कर दी, एक्सपेंस की भी एंट्री कर दी, तो अगर मैंने सारी एंट्री एक में ही करना चाहता हूँ तो मैं कॉमन Voucher लूंगा। या फिर अगर मेरे को सिर्फ एक्सपेंस की एंट्री पास करनी है, फिर इनकम की या फिर रिसीट की, तो उसके अकॉर्डिंगली मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट करूंगा।
Let's take an example of expense voucher कि मेरे को अपने सॉफ्टवेयर के अंदर एक्सपेंस की एंट्री करनी है, तो मैंने यहाँ पे रिसीट मोड के अंदर एक्सपेंस Voucher ले लिया। देन कैश बैंक की पोस्टिंग का ऑप्शन आता है कि जब आप कैश बैंक की पोस्टिंग देखोगे तो आपको सिंगल लाइन में देखना है पोस्टिंग या लाइन वाइज देखना है। सिंगल लाइन के अंदर आपको एक ही ट्रांजैक्शन का अकॉर्डिंगली दिखेगा। अगर आप लाइन वाइज लेते हो तो आपने एक्सपेंस Voucher के अंदर जो भी एंट्रीज सेलेक्ट करी होगी डेबिट क्रेडिट अमाउंट के अंदर, तो रिपोर्टिंग व्यू के अंदर आपको कंप्लीट लाइन वाइज दिखता है। तो हम यहाँ पे सिंपली इसको लाइन वाइज लेंगे। कैश बैंक अकाउंट के अंदर कैश इन हैंड आ जाएगा और जो हमने आईसीआईसीआई का अकाउंट बनाया था वो आईसीआईसीआई का अकाउंट मेरे को यहाँ पे शो हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी क्रिएट करके रखा हुआ था, इस वजह से यहाँ पे मेरे को दो बार शो कर रहा है। देन यहाँ पे हम अपना एक्सपेंस का लेजर सेलेक्ट करेंगे। लेट्स से कि मेरा कैंटीन एक्सपेंस हुआ है तो मेरे को कैंटीन एक्सपेंस की एंट्री करनी, तो मैंने कैंटीन एक्सपेंस सेलेक्ट किया। देन यहाँ पे मैं अपना अमाउंट सेलेक्ट करूँगा कि मेरा फाइव थाउजेंड का जो है कैंटीन का एक्सपेंस हुआ है, अमाउंट मेरा डेबिट रहेगा। एंड देन किस बैंक से मेरा जो पेमेंट हो रहा है डिडक्ट हो रहा है, तो वो मेरा आईसीआईसीआई अकाउंट है, मैंने ऑलरेडी बाहर सेलेक्ट कर लिया, तो जस्ट मैं इसको ओके करूँगा। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं मैंने सिंपली मैंने अपनी अकाउंटिंग में एक्सपेंस की एंट्री पास कर दी, देन जस्ट सेव। तो ये था AlignBooks के अंदर जस्ट एक छोटा सा प्रोसेस एक्सपेंस की एंट्री को पास करने का। AlignBooks के अंदर आपको बहुत ही ज़्यादा ऑटोमेशन और सिस्टमेटिक प्रोसेस मिलता है, आपको बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है, जस्ट आपको प्रोसेस सेलेक्ट करना है एंड देन सेव। अगर आपको इसकी रिपोर्टिंग देखनी है तो कंप्लीट आपको इसकी रिपोर्टिंग मिल जाएगी, जस्ट रिपोर्ट में जाना है, ऑल रिपोर्ट में जाएंगे आप। देन जैसे ही आप मोर रिपोर्ट पे क्लिक करते हैं तो फाइनेंस की सेपरेट आपको एक रिपोर्ट मिल जाती है, जिसके अंदर प्राइमरी बुक के अंदर आपको कंप्लीट रिपोर्ट रिपोर्ट हो जाएगी। जैसे कि रिसीट पेमेंट Voucher में हमने एंट्री पास करी थी, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कैंटीन एक्सपेंस की मेरी फाइव थाउजेंड की एंट्री रिफ्लेक्ट कर गई है। तो इस तरीके से आप अपने सॉफ्टवेयर के अंदर फाइनेंस के अंदर रिसीट पेमेंट की एंट्री पास करेंगे। अब अगर आपके पास पॉइंट आता है कि अगर आपको सॉफ्टवेयर के अंदर कॉन्ट्रा एंट्री पास करनी है, जैसे कि अगर मैं एग्जांपल के लिए बात करूं कि मैंने बैंक से कैश विड्रॉल किया है, मतलब मेरा कैश भी इफेक्ट हुआ, मेरा बैंक भी इफेक्ट हुआ, तो मेरे को कॉन्ट्रा एंट्री करनी होगी, तो वो मैं सॉफ्टवेयर में कैसे करूंगा? तो जस्ट उसके लिए आपको Finance Module में अगेन जाना है, then transfer journal. Transfer journal में जैसे ही आप जाते हैं तो आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाती है, जिसके अंदर आपको आपकी डिटेल्स फीड करनी होगी, डेट और किस दिन की आपकी एंट्री करने जा रहे हैं आप। तो फ्रॉम कैश और बैंक, तो मेरा यहाँ पे आ, कोटक महिंद्रा का जो मेरा बैंक है, मैंने कोटक बैंक ले लिया, टू कैश और बैंक। तो यहाँ पे जो रहेगा मेरा कैश इन हैंड रहेगा, तो मतलब मैंने Kotak to bank, Kotak to cash की मैंने एक एंट्री पास कर दी है। तो इस तरीके से आप सॉफ्टवेयर कॉन्ट्रा एंट्री भी पास कर सकते हैं। जस्ट आपको उसके बाद अमाउंट डालने की रिक्वायरमेंट है यहाँ पे, जैसे कि मैंने यहाँ पे फाइव लाख रुपीज़ का अमाउंट डाल दिया कि मैंने फाइव लाख का जो है कैश बैंक में डिपॉजिट करवाया है। देन उसके बाद चेक नंबर, तो चेक नंबर अभी हमको नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने कैश डिपॉजिट करवाया है बैंक में।
देन यहाँ पे पोस्टिंग जनरल लेजर लेंगे तो यहाँ पे हमारा simply cash and cash equivalent रहेगा। देन यहाँ पे हमको अपना बैंक चार्जेस जनरल लेजर लेना है कि अगर आपके कोई बैंक के चार्जेस लग रहे हैं, जैसे कि अगर मैं कोई एंट्री करता हूँ तो अगर एंट्री में कोई बैंक बैंक का कोई बाउंस चार्जेस लग गया या फिर कैंसिलेशन के कोई चार्जेस लग गए, तो अगर कोई चार्जेस लग रहे हैं कैंसिलेशन के तो वो आप अपना बैंक सेलेक्ट करोगे। जैसे कि मेरा यहाँ पे कोटक महिंद्रा बैंक था तो मैं अपना सिंपली कोटक बैंक ले लूँगा और जो चार्जेस लगे वो मैं चार्जेस यहाँ पे डिफाइन करूँगा। देन उसके बाद जैसे ही आप नरेशन पे क्लिक करते हैं तो सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली उसकी नरेशन खुद से जनरेट कर देता है कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं bank amount transfer account Kotak to cash in hand. ठीक है, मतलब आपके आपने कैश इन हैंड जो है विड्रॉल किया है कोटक बैंक से, तो आपकी यहाँ पे उसकी नरेशन खुद से ऑटोमेटिकली जनरेट होकर आ गई है। तो इस तरीके से हमने AlignBooks सॉफ्टवेयर में कैश विड्रॉल की एंट्री कर ली है कि मैंने बैंक से पैसे जो निकाले पाँच लाख रुपए, तो उसका सॉफ्टवेयर के अंदर हमने रिकॉर्ड मेंटेन कर लिया है। साथ ही साथ हमने जो उसमें जो बैंक के चार्जेस लगे थे वो भी हमने यहाँ पे मेंशन कर दिए। देन अगर कोई अटैचमेंट है तो आप यहाँ पे अटैचमेंट भी सेव कर सकते हैं एंड देन सिंपल आप सेव के बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपकी कॉन्ट्रा एंट्री भी जनरली सेव हो गई। देन अगर हम इसकी रिपोर्ट की ही बात करें तो रिपोर्ट में अगेन हम ऑल रिपोर्ट पे जाएंगे। ऑल रिपोर्ट के अंदर सिंपली मोर रिपोर्ट पे क्लिक करना होगा एंड देन अब प्राइमरी बुक में मैं जाता हूँ, जो हमने कॉन्ट्रा एंट्री करी आप एट्थ ऑप्शन पे देख पा रहे हैं कॉन्ट्रा जनरल रजिस्टर का यहाँ पे मेरे को ऑप्शन शो हो रहा है जिसके अंदर मेरी अकाउंटिंग एंट्री रिफ्लेक्ट कर चुकी है। देन हम हम उसके बाद बात करते हैं जनरल एंट्री की कि अलाइन बुक सॉफ्टवेयर के अंदर आपको अगर जनरल Voucher एंट्री पास करनी है तो आप जनरल Voucher की एंट्री कैसे कर सकते हैं। जनरल एंट्री का कॉन्सेप्ट पहले समझ लेते हैं कि अगर मेरे को सॉफ्टवेयर के अंदर कोई भी ड्यूज खड़े करने हैं या फिर जो भी मेरे को कोई आउटस्टैंडिंग है, लायबिलिटी है जो मेरे को क्रिएट करनी है, वो मैं कैसे करूंगा। तो जस्ट मेरे को अकाउंटिंग के अंदर जनरल की एंट्री पास करनी है, तो उसके लिए जस्ट मेरे को Finance Module में जाना है एंड देन जनरल Voucher. तो हम एग्जांपल लेते हैं रेंट पेबल का कि मेरे को अपने ऑफिस का रेंट पे करना है तो मेरे को उसकी एंट्री कैसे करनी होगी। तो मेरे को लेजर में जाना है, यहाँ पे जस्ट रेंट सर्च करना है। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट काफ़ी सारे लेजर्स बने होते हैं। अगर आपको कोई भी अपना एक्सपेंस का किसी का लेजर क्रिएट करना है तो आप चार्ट ऑफ अकाउंट से क्रिएट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे अपना ऑफिस रेंट एंड टैक्सेस का लेजर ले लिया जिसके अंदर मैंने अमाउंट डाला five lakh rupees and then debit. उसके बाद मेरे को पार्टी सेलेक्ट करनी है, किस पार्टी को मेरे को एक्सपेंस पे करना है बाद में, तो मेरे को उसका लेजर सेलेक्ट करना होगा। मैंने सन्ड्री क्रेडिटर एक्सपेंस में ऑलरेडी लेजर क्रिएट करके रखा हुआ, तो मेरे को लेजर सेलेक्ट करना होगा टाटा पावर का एंड देन ओके. तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने अपने ऑफिस रेंट टू पार्टी की मैंने अपनी एंट्री पास कर दी है फाइव लाख रुपीज़ की एंड देन सेव. तो इस तरीके से मैंने अपने सॉफ्टवेयर के अंदर जनरल Voucher एंट्री भी क्रिएट कर ली।
तो अभी जो हमने कवर किया चार्ट ऑफ अकाउंट हमने कवर कर लिया, रिसीट पेमेंट की हमने Voucher एंट्री कवर कर लिया, ट्रांसफर जर्नल मतलब कॉन्ट्रा एंट्री का कॉन्सेप्ट हमने क्लियर कर लिया, जर्नल Voucher भी हमने क्रिएट कर लिया। अगर आपको सॉफ्टवेयर में कोई भी एक्सपेंस जर्नल की एंट्री पास करनी है जीएसटी क्लेम के लिए, जीएसटी के लिए, तो आप एक्सपेंस जर्नल से आप एंट्री पास करेंगे। जीएसटी एडजस्टमेंट Voucher में अपनी टैक्स क्लबिंग की एंट्री पास करते हैं आप। जैसे कि अगर मैं बात करूं जीएसटी या थ्री बी के अंदर हमारा टैक्स पेबल का और टैक्स पेड का कॉलम आता है सिक्स पॉइंट वन के अंदर, जिसमें कि गवर्नमेंट को मेरे को सेट ऑफ करके टैक्स पे करना होता है, तो उसकी एडजस्टमेंट की एंट्री हमको जीएसटी एडजस्टमेंट Voucher से पास करनी होती है। जीएसटी आईटीसी रिवर्सल की अगर आपको एंट्री पास करनी है तो आप यहाँ से भी एंट्री पास करेंगे। बैंक रिकंसिलेशन के लिए आप यहाँ से बैंक रिकंसिलेशन कर सकते हैं। अगर अब हम बात करें पोस्ट डेटेड चेक की कि अगर आपको सॉफ्टवेयर के अंदर पीडीसी की एंट्री करनी है रिसीट की तो आप कैसे करेंगे, तो जस्ट आपको पीडीसी चेक रिसीट पे क्लिक करना है, अपनी पार्टी सेलेक्ट करनी है, किस पार्टी का आपको पीडीसी मिला, तो मेरे को आकाश का जो है पीडीसी मिल रहा है। बैंक कौन सा है पार्टी का, वो कोटक बैंक है पार्टी का, तो मैंने यहाँ पे पार्टी का बैंक सेलेक्ट कर लिया। एंड then check number, क्योंकि मेरे को चेक रिसीव हो रहा है तो मेरे को चेक नंबर मिला होगा। एंड किस डेट का मेरे को चेक मिला है वो डेट मैं सेलेक्ट करूँगा, तो अभी ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर है तो मेरे को नेक्स्ट मंथ का चेक मिला है बारह अक्टूबर का, तो मैंने बारह अक्टूबर डाल दिया। और जो डेट रहेगी वो मैंने डेट यहाँ पे, सॉरी जो अमाउंट रहेगा मैंने यहाँ पे अमाउंट डाल दिया कि मेरे को बारह लाख का जो है मेरे को पीडीसी चेक मिला है। एंड then just save. तो यहाँ पे जस्ट सिंपल एक प्रोसेस में मैंने अपनी पीडीसी रिसीट की एंट्री पास कर ली है सॉफ्टवेयर के अंदर। तो ये बहुत ही ज़्यादा आपको एक इजी मेथड मिल जाता है AlignBook सॉफ्टवेयर के अंदर। आपको बहुत ज़्यादा लेंथी प्रोसेस अकाउंटिंग के कॉन्सेप्ट फॉलो नहीं करने होते हैं, जस्ट आपको पार्टी सेलेक्ट करनी है, डेबिट अमाउंट और क्रेडिट अमाउंट सेलेक्ट करना है, बस आपका सॉफ्टवेयर के अंदर एंट्री कंप्लीट हो जाएगा। सेम इसी तरीके से आपको पीडीसी पेमेंट का एंट्री भी करना होगा, मतलब पीडीसी इशू जो आप करते हैं अपनी पार्टी को, तो पीडीसी इशू भी इसी तरीके से होगा कि आपको बस अपना पार्टी का लेजर सेलेक्ट करना है। जैसे मेरी आ, आ, Tata power Suraj private limited मेरी पार्टी है और उनका बैंक कौन सा है वो बैंक सेलेक्ट करेंगे, तो मैंने कोटक बैंक ही ले लिया। एंड जो आप चेक दे रहे हैं उनका उनका चेक नंबर जो आपने पे किया है वो चेक नंबर आप डालेंगे। किस डेट का आपने पीडीसी दिया है वो डेट डालेंगे, जैसे कि आपने दो दिन बाद का पीडीसी दिया है, दस लाख का जो है आपने पीडीसी दिया उनको, तो वो आपने यहाँ पे डाल दिया। And then just simply save. तो इस सिंपल से मेथड के साथ आपके सॉफ्टवेयर के अंदर एंट्री हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा इजी मेथड के साथ। अगर अब हम बात करें इसकी रिपोर्ट देखने की कि जो भी आपने पीडीसी की एंट्री करी उसकी रिपोर्ट कैसे चेक करेंगे, तो जस्ट आपको रिपोर्ट पे ऑल रिपोर्ट पे जाना है। ऑल रिपोर्ट पे जाने के बाद मोर रिपोर्ट, मोर रिपोर्ट में फाइनेंस के अंदर आपको पीडीसी की कंप्लीट एक रिपोर्ट मिल जाएगी। बस प्राइमरी बुक पे जाना है, आपको क्लिक करना है एंड देन यहाँ पे पीडीसी रिसीट और इशू दोनों के रजिस्टर मिल जाते हैं। अगर जस्ट इसमें मैं क्लिक करूँ तो कंप्लीट मेरे को यहाँ पे मेरी रिपोर्ट मिल जाएगी।
तो इस तरीके से अपने हमने अपना फाइनेंस का पार्ट कंप्लीट किया। आई होप ये सारा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया है। देन हम उसके बाद बात करेंगे, अगर आपको AlignBooks सॉफ्टवेयर के अंदर मल्टीपल बिल्स को आपके पेमेंट के साथ एडजस्ट करना है तो आप सिंगल क्लिक के अंदर कैसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो जस्ट उसके लिए आपको Finance Module में जाना है, एडहॉक एडजस्टमेंट विद बिल में जाना है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं एक डेबिट डॉक्यूमेंट दिख रहा है और एक क्रेडिट डॉक्यूमेंट दिख रहा है। तो इसका बेसिकली मतलब कि डेबिट डॉक्यूमेंट में आपके वो सारे डॉक्यूमेंट शो हो जाएंगे जितने भी आपने डॉक्यूमेंट्स बनाए होंगे, और क्रेडिट डॉक्यूमेंट के अंदर जितना भी आपने पेमेंट रिसीव किया आप जिसके साथ उसको एडजस्ट करना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे कस्टमर सेलेक्ट किया एंड देन मैंने यहाँ पे पार्टी सेलेक्ट करी, मेरी सारी पार्टीज़ हैं। तो मेरा आकाश का मैंने बिल बनाया था तो मैंने वो वाली पार्टी सेलेक्ट करी, तो मेरे को यहाँ पे उसके बिल शो हो गए हैं। एंड यहाँ पे मेरे को एक अमाउंट शो कर रहा है जो कि मैंने अभी एक लाख रुपए का जो मैंने पार्टी से एडवांस ले रखा है। तो मैंने इन दोनों बिल को एडजस्ट सेलेक्ट किया एंड देन इस पर क्लिक किया, मतलब मेरे ये दोनों बिल, मतलब एक लाख का जो मेरा बिल था मेरे एक लाख के साथ एडजस्ट हो जाएगा। तो मैं इसको अनटिक कर देता हूँ, मतलब मेरे एक लाख का जो ये वाला बिल है इसके साथ मेरा एडजस्ट हो जाएगा। जस्ट मैंने सेव पे क्लिक किया तो मेरी यहाँ पे एडजस्टमेंट की एंट्री कंप्लीट। सिंगल क्लिक के अंदर मैंने अपने बिल को मेरे अमाउंट के साथ एडजस्ट कर दिया। अगर मेरे यहाँ पे एक लाख से ज़्यादा का अमाउंट होता तो मैं इस वाले बिल को भी इसके साथ एडजस्ट कर सकता था। तो इस तरीके से हमने अपना पूरा Finance Module को कवर कर लिया, जिसके अंदर जितने हमारे पास ऑप्शन थे हमने सारे ऑप्शंस को कवर कर लिया। आई होप ये सारा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हम हम बात करते हैं ओपनिंग की, कि अगर मेरे को AlignBooks सॉफ्टवेयर के अंदर ओपनिंग डालनी है, किसी पार्टी के आउटस्टैंडिंग की ओपनिंग डालनी है बिल्स की, या फिर किसी स्टॉक की ओपनिंग डालनी है, या किसी एसेट की ओपनिंग डालनी है, तो मैं कैसे डालूंगा। तो जस्ट मेरे को उसके लिए यहाँ पे ओपनिंग ट्रांजैक्शन के दिए गए बटन पे क्लिक करना है एंड देन सबसे पहला ऑप्शन दिखेगा बिल आउटस्टैंडिंग कस्टमर का। तो जस्ट मैंने इस पे क्लिक किया, क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पे क्रिएट न्यू रिकॉर्ड का ऑप्शन आएगा। तो मैं जस्ट क्रिएट न्यू रिकॉर्ड पे क्लिक करूंगा अपना रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए। तो यहाँ पे मेरे को जस्ट अपनी पार्टी सेलेक्ट करनी है, जैसे कि मेरी आकाश पार्टी है, एंड देन मैंने ओके किया। एंड देन मैं यहाँ पे बिल नंबर डालूंगा कि लास्ट जो इसका ईयर का बिल था जिसकी मेरे को यहाँ पे ओपनिंग डालनी है, आउटस्टैंडिंग ओपनिंग डालनी है, तो मैंने उसका बिल नंबर डाल दिया। डेट मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, जो मेरा डेट है लास्ट मार्च का, दो मार्च का ही मेरा बिल है, तो मैंने वो सिलेक्ट कर लिया। ड्यू डेट इसकी दो मार्च की ही थी। डेबिट अमाउंट मेरा ये डेबिट में रहेगा कि मेरे को पार्टी से बैलेंस लेना था, तो डेबिट पार्टी का, डेटर पार्टी का बैलेंस डेबिट साइड में रखा कि इसका मतलब मेरे को पार्टी से पैसा लेना है। जो अमाउंट लेना है वो है फिफ्टी थाउजेंड, वो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया। अगर कोई सेल्समैन है तो आप यहाँ पे अपना सेल्समैन भी सेट कर सकते हैं, देन जस्ट सेव। तो इस तरीके से मैंने अपनी पार्टी की ओपनिंग डाल दी आउटस्टैंडिंग की, भाई मेरे को पार्टी से पचास हज़ार रुपये लेने हैं, पार्टी का आउटस्टैंडिंग जनरेट हो चुकी है फिफ्टी थाउजेंड के साथ। सेम इसी तरीके से आप अपने वेंडर्स की, मतलब अपने सप्लायर की भी आउटस्टैंडिंग जनरेट करेंगे। जस्ट यहाँ पे क्लिक करके क्रिएट न्यू रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पे सप्लायर का भी आउटस्टैंडिंग क्रिएट हो जाएगा। देन हम इसके बाद बात करते हैं, अगर मेरे को अपने स्टॉक की ओपनिंग डालनी है, मतलब मेरे को अपनी इन्वेंट्री की ओपनिंग डालनी है, तो कैसे डालूंगा। जस्ट मेरे को ओपनिंग स्टॉक पे क्लिक करना है देन जैसे ही आप ओपनिंग स्टॉक पे क्लिक करते हैं, आपके सामने इस तरीके के आपकी आइटम लिस्ट शो हो जाएंगी। जितनी भी आपकी आइटम्स होंगी वो सारी आइटम्स आपको यहाँ पे शो हो जाएंगी। And then one by one आप इजीली अपने यहाँ पे अपने प्रोडक्ट की ओपनिंग डाल सकते हैं। जस्ट यहाँ पे आपको क्वांटिटी के ऑप्शन पे क्लिक करना है, ओपनिंग डालनी है एंड देन रेट मेंशन करना है। जैसे मान लीजिए मैंने इसकी 10 की ओपनिंग डाली और जो मैंने इसका छः सौ, छः हज़ार पे जो मैंने रेट डाल दिया। तो इस तरीके से आप अपनी मल्टीपल आइटम्स की अपनी ओपनिंग मेंशन कर सकते हैं। अगर आपके एक से दो आइटम से ज़्यादा की अगर आपकी ओपनिंग है, अगर आप मैनुअली नहीं डाल सकते, आप चाहते हैं कि मैं एक्सेल से इंपोर्ट कर लूँ, तो हमने यहाँ पे डाउनलोड फॉर्मेट का बटन दिया। डाउनलोड फॉर्मेट पे क्लिक करके एक्सेल के अंदर अपडेट करके इजीली आप अपनी सारी ओपनिंग्स को इजीली इंपोर्ट भी कर सकते हैं। जस्ट सिंगल क्लिक का प्रोसेस होगा आपका डेटा इंपोर्ट करने के लिए, जो कि आपका बहुत ज़्यादा टाइम बचाएगा, जिसमें कि आप अपना बिलिंग भी इजीली फास्ट कर सकते हैं। देन अगर हम बात करें इसमें ही अगर मेरे को किसी अपने एसेट की ओपनिंग डालनी है तो जस्ट मेरे को ओपनिंग फाइनेंशियल ईयर में जाना है। तो यहाँ पे ओपनिंग फाइनेंशियल ईयर की विंडो पे आने के बाद जस्ट मैं अपना लेजर सेलेक्ट करूंगा जिसकी मेरे को ओपनिंग डालनी है। तो जैसे मेरा कोई व्हीकल है तो मैंने व्हीकल सर्च किया जिसकी मेरे को ओपनिंग डालनी है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरा व्हीकल आ चुका है। तो जस्ट मैं इसकी यहाँ पे ओपनिंग डाल दूंगा। जैसे कि मेरा जो व्हीकल आया है 5 लाख रुपीज़ का मेरा व्हीकल आया है, तो मैंने यहाँ पे 5 लाख रुपीज़ डाल दिए, मतलब मेरे व्हीकल की मैंने ओपनिंग यहाँ पे मेंशन कर दी है। देन जस्ट सेव। तो इस तरीके से ओपनिंग फाइनेंशियल में आने के बाद मैं अपने एसेट्स की भी ओपनिंग डाल सकता हूँ AlignBook सॉफ्टवेयर के अंदर। अगर अब मैं इसके बाद बात करूँ ओपनिंग ट्रांजैक्शन की, तो मैं अपने एम्प्लॉयज़ की लीव बैलेंस भी डाल सकता हूँ, फिक्स एसेट की अपनी ओपनिंग्स भी मेंशन कर सकता हूँ, या फिर अगर मेरे पीओएस के कस्टमर हैं तो मैं उनकी पीओएस कस्टमर की भी ओपनिंग यहाँ पे मेंशन कर सकता हूँ। साथ ही अगर आप बारकोड वाइज स्टॉक मेंशन कर मेंटेन कर रहे हैं तो बारकोड स्टॉक की भी आप यहाँ से ओपनिंग वन बाय वन करके मैनुअली मेंटेन कर सकते हैं। तो आई होप ये सारा कॉन्सेप्ट, ये सारा प्रोसेस आपको क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई डाउट कंफ्यूजन नहीं होगा और आपको ये प्रोसेस अच्छे से समझ में आया होगा और आपने इस वीडियो को एंटरटेन किया होगा। So thank you so much for watching, have a nice day.